तो इस वीडियो में जो है हम KALHANA के बारे में देखते हैं, KALHANA के बारे में। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने जो है वेदास के बारे में देखा था, वेदांग के बारे में देखा था, पुराण्स के बारे में जो है देखा था। इसमें हम KALHANA के अकॉर्डिंग देखेंगे कि हिस्ट्री कैसी थी। तो KALHANA जो है कश्मीरियन जो है हिस्टोरियन थे। ट्वेल्थ सेंचुरी एडी में जो है इन्होंने हिस्ट्री लिखी। फेमस हिस्टोरिकल वर्क जो है इनका जो है राजतरंगिणी है और ये हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो है महाभारत एज से middle age of twelfth century तक जो है लिखी जाती है ये। तो इस बुक में KALHANA ने एक्सप्लेन किया है कि कैसे ट्रू हिस्टोरियन का क्या नेचर होता है, किस तरह जो ट्रू हिस्टोरिकल वर्क क्या होता है। और KALHANA के अकॉर्डिंग ट्रू हिस्टोरियंस वो होते हैं जो कि एग्जामिन करते हैं जो वेरियस अवेलेबल वर्क्स हैं उस पर जो है और उसके प्रीवियस जो है क्रिटिकली उसको जो है एनालाइज करते हैं, ट्रुथफुल पिक्चर्स को दिखाते हैं जो है, और जो है इस तरह की हिस्ट्री को जो दिखाते हैं तो वो ट्रू हिस्टोरियंस कहलाते हैं। KALHANA emphasis that the character of true historian shall be that of a judge. तो ये जो है KALHANA का जो ये इनके अकॉर्डिंग जो है ट्रू हिस्टोरियंस एक जज के जो है तरह होता है जो कि जज करता है। He is only objective should be to discover the truth on the basis of available evidences. तो जो भी अवेलेबल इनको एविडेंसेस है उन्हीं बेसिस पे चीज़ों को जज करते हैं कि क्या चीज़ें हैं, कैसे हैं। तो KALHANA को देखें तो एक ट्रू हिस्टोरियन जो है आ, ये आ, जो है ट्रू हिस्टोरियन जो है वो किसी भी जो है इमोशनली अटैच नहीं होता है, डिटैच नहीं जो है सभी चीज़ों से डिटैच होता है। इसमें हम देखें कि जैसे कि कोर्ट में जो है ये बैठते हैं या फिर उससे कुछ जो है अटैच हो जाएं तो उनके बारे में तारीफ़ें करने लगें। His task is not to interpret past as a good और बैड। तो ये इनका कहना है कि जो है आप किसी पीरियड को बैड या फिर गुड नहीं कह सकते हैं। जैसे कि वेस्टर्न हिस्टोरियंस आए तो इसने कह दिया कि भाई जो है जो एक एंशिएंट था, मेडाइवल था और जो है मॉडर्न था। तो इसमें जो है एक पीरियड था जो कि ये लोग पोस्ट गुप्ता एज को जो है कह रहे थे कि ये डार्क एज है, तो डार्क एज कह दिए अब उन्होंने। अब वो, वो डार्क एज था या नहीं इस पे जज करने वाले आप कौन होते हैं? पूरी तरह से हिस्ट्री जब, जब नेशनल हिस्टोरियंस इसको जो है लिखते हैं तो ये कहते हैं कि आ, ये तो काफ़ी ज़्यादा इस समय फ्लोरिश हुई थी, हमारी जो है ट्रेड इकॉनमी जो है काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश हो रही थी आ, पोस्ट गुप्ता एज में, तो उसको डार्क एज कैसे कह सकते हैं? तो इस तरह से जज नहीं कर सकते हैं आप। True historian should be without any prejudice और बायस। तो किसी भी तरह का भेदभाव जो है ये किसी तरह का बायसनेस जो है नहीं दिखना चाहिए। Interpretation of the past should be uncoloured, बिना किसी डिस्टॉर्शन के जो है ये हिस्ट्री को आप दिखाएंगे, उसी को जो है हम ट्रू हिस्टोरियंस कहते हैं।
Historian should interpret the past in the light of present. तो प्रेजेंट से जो है पास्ट को हम इंटरप्रेट करते हैं। सोशियो कल्चरल पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, सोशियो लाइफ ये जो है सोशियो इकोनॉमिक लाइफ कैसी है, नॉलेज क्या है पास्ट में, अभी क्या नॉलेज है, ट्रू हिस्टोरिकल वर्क हम किसे कहेंगे, और आ, वो जो हिस्ट्री है वो पास्ट के पिक्चर्स को जो है दिखाए, रीडर्स को जो है क्लियरली शो करे हिस्ट्री क्या है। ट्रू हिस्टोरिकल वर्क जो है ये फ्यूचर के लिए एक लेसन होता है। हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं इसीलिए है कि प्रीवियस पीरियड से जो हम सीखें और उसको आगे जो है इम्प्लीमेंट करें, तो इसको हम कहते हैं हिस्टोरिकल वर्क, जो कि फ्यूचर में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि ट्रू हिस्टोरियन जो होते हैं आ, ये पर्सनल वैल्यूज़ और बिलीव को जो है इंक्लूड नहीं करते हैं, इनकॉर्पोरेट नहीं करते हैं अपने राइटिंग्स में। तो पर्सनल बिलीव क्या है, पर्सनल उनके जो है वैल्यूज़ क्या है, पर्सनल बिलीव क्या है, इसको इनकॉर्पोरेट नहीं करते हैं ये। अर्ली जो है कॉलोनियल हिस्टोरियन का देखें, जैसे जेम्स मिल है, वी ए स्मिथ है, एच एच विल्सन है, ये जो है knowledge of history was absent during ancient. तो ये जो है एम्फेसिस करते हैं that the knowledge of history writing was absent during ancient age. तो ये कहते हैं कि एंशिएंट एज में जो है आ, ये जो है हिस्ट्री राइटिंग का कॉन्सेप्ट था नहीं। It was emphasis that no historical work was compose in India before establishment Turkish rule and Indian learn the art of history writing from Turks. तो इनका जो है ये अर्ली कॉलोनियल हिस्टोरियंस है, जैसे जेम्स मिल्स हैं, वी ए स्मिथ है, एच एच विल्सन है, आ, ये कहते हैं कि नॉलेज जो है हिस्ट्री राइटिंग की इनके पास थी नहीं एंशिएंट एज में, और इनको नॉलेज जो है तुर्कों से मिली। टर्क्स जो आए अटैक किए तो उनसे जो है हमें हिस्ट्री राइटिंग की जो है जानकारियाँ मिली थी। Though ancient India did not have great historians like Herodotus, but at the same time it is not correct to say that knowledge of historiography was completely absent in India. तो अब हेरोडोटस जैसे हिस्टोरियंस हमारे पास नहीं थे, इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी कह देंगे कि जो है हिस्ट्री लिखी ही नहीं जाती थी इंडिया में, तो ये गलत बात है। हिस्टोरियोग्राफी बिल्कुल जो है एब्सेंट नहीं थी, आप इसको नहीं कह सकते हैं कि जो है पूरी तरह से हिस्ट्री हमारे यहाँ एब्सेंट थी। जैसे पुरान्स हैं तो हिस्टोरिकल वर्क ये जो है बहुत ज़्यादा जो है हिस्ट्री को हमें जान-, जानकारियाँ देते हैं। जैसे पुरान्स जो है रूलर्स जो डायनेस्टीज़ हैं उनके बारे में जानकारी, जैसे पिछले वीडियो में हमने देखा था कि बहुत सारे पुरान्स हैं उसमें डायनेस्टीज़ के बारे में अलग-अलग जो है लिखा हुआ है, और एक क्रोनोलॉजिकल मैनर्स में जो है पुरान्स में इन डायनेस्टीज़ के बारे में लिखा गया है।
तो Itihasa Purana deals subjects matter of history, though chronological details are not found, तो क्रोनोलॉजिकल बहुत डिटेल नहीं मिलता है, लेकिन वेदास हैं, नीतिशास्त्र हैं, हर्षचरित है, अर्थशास्त्र है, ये सारे सोर्सेस हमें बहुत सारी जानकारियाँ एंशिएंट एज के बारे में देती हैं। तो ये भले क्रोनोलॉजी में नहीं लिखी गई हैं, लेकिन ये सा-, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करती हैं। KALHANA जो है एक ट्रू हिस्टोरियन थे जो कि कश्मीर में थे ट्वेल्थ सेंचुरी एडी में, और इन्होंने राजतरंगिणी में कल जो है राजतरंगिणी जो है KALHANA की, उसमें एक्सप्लेन किया है कि ट्रू हिस्टोरियन और ट्रू हिस्टोरिकल वर्क क्या होता है। हिस्टोग्राफी जो है ये रिमार्केबल प्रोग्रेस जो है मेडाइवल एज में देखा गया था, क्योंकि हिस्ट्री राइटिंग का जो है एक, अ, आर्ट आ गया था और पर्शिया सेंट्रल एशिया से जो है, अ, ये काफ़ी डेवलप हो रहा था। रूलर्स ऑफ दिल्ली जो है ये मेंटेन कर रहे थे कोर्ट में हिस्टोरियंस, जो कि जो है, अ, इम्पॉर्टेंट जो डिटेल्स हैं उसको जो है लोग लिखते थे। और इस तरह से एंशिएंट इंडिया जो है हम देखें तो हिस्टोग्राफी जो है इसमें, आ, हिस्टोग्राफी का जो है इम्पोर्टेंस देखने लगता है। तो ये जब दिल्ली में जब कोर्ट में हिस्टोरियंस आने लगे तो एक इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो है ये प्रोवाइड करने लगे इन जो भी हिस्ट्री लिखी गई इस, इस तरह से। तो KALHANA की हिस्ट्री और जो है इस समय की हिस्ट्री के बारे में हमने देखा कि किस तरह जो है राजतरंगिणी या फिर जो है और भी सोर्सेज जो थे वो हमें किस तरह इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते थे। और जो फॉरेन राइटर्स थे, जो, अ, जो है फॉरेन राइटर्स हैं उनका क्या कहना है हमारे हिस्ट्री के ऊपर, और हम जो नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस हैं ये क्या कहते हैं, किस प्रकार जो है, आ, इसको जो है अलग-अलग तरह के तरह से जो है इंटरप्रेट किया जाता है। तो इसको हमने जो है, आ, देखा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।